हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका B.R.J. VLOGS में। दोस्तों, आज के ब्लॉग में जैसे कि आप देख रहे होंगे ये टमाटर के पेड़। गाइस, ये मेरे अपने छत के गमलों में मैंने लगाए हैं और ये मेरे चार गमलों में लगे हुए टमाटर के पौधे हैं और ये देसी टमाटर है। दोस्तों, देसी टमाटर सबसे बेस्ट होता है और मैं तो ये रिकमेंड करूँगा सबके लिए कि सभी लोग देसी टमाटर का ही ज़्यादा इस्तेमाल करें, क्योंकि किसी भी डॉक्टर से आप पूछेंगे, कभी किसी आयुर्वेद वाले से भी पूछेंगे तो वो यही कहेगा कि देसी टमाटर ही आप ज़्यादा इस्तेमाल करें, क्योंकि जो हाइब्रिड वाले टमाटर हैं वो उतने ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होते हैं। ये वाले जो होते हैं ये स्वास्थ्य के हिसाब से भी अच्छे होते हैं। दोस्तों, ये देखिए, ये मैंने छत पे लगाए हैं और ये अभी बहुत बड़े नहीं, छोटे ही पौधे हैं टमाटर के और इनमें खूब सारे फूल भी लगे हैं और छोटे-छोटे टमाटर भी इसमें लग रहे हैं। देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए। और अभी इसमें फूल और भी लग रहे हैं और लगता है कि इसमें खूब बहुत सारे टमाटर। ये देखिए आप दोस्तों, ये छोटे-छोटे ये देसी टमाटर अभी तो बहुत छोटे हैं ये। अभी अभी मैंने जब ये टमाटर की पौध लगी थी तो भी मैंने आपको पहली वीडियो में आपको दिखाया था, जिस टाइम पे इसके पौधे बहुत छोटे-छोटे थे। अब वही ये पौधे बड़े-बड़े हैं, इसमें टमाटर लग चुके हैं। और जब ये टमाटर पकने लगेंगे तो फिर मैं आपको एक बार इसकी वीडियो ज़रूर दिखाऊंगा।
तो गाइस, आज जब मैं सुबह छत में आया तो मैंने सोचा कि अपने व्यूअर्स के लिए वीडियो मैं शूट करूं। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और आपको मेरे टमाटर के पौधे कैसे लगे आप ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.